कैबिनेट के फैसले की जानकारी देते हुए मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने बताया कि विधानसभा के विशेष सत्र में पेश करने वाले विधेयक के मसौदे पर चर्चा की गई। उसमें अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़ा वर्ग और EWS के आरक्षण पर भी बात हुई। उच्च न्यायालय ने जिला कैडर का आरक्षण भी खारिज किया था, वो भी उतना ही महत्वपूर्ण है। पहले उसे एक आदेश के तहत दिया जाता था, अब उसको भी एक्ट में लाया जाएगा। कृषि, पंचायत और संसदीय कार्य विभाग के मंत्री रविंद्र चौबे ने बताया कि उच्च न्यायालय के फैसले के बाद आरक्षण मामले में जिस तरह की परिस्थितियां बनी, उसको लेकर राज्य सरकार बेहद गंभीर है। तय हुआ है कि आरक्षण अधिनियम के जिन प्रावधानों को उच्च न्यायालय ने रद्द किया है, उसे कानून के जरिए फिर से प्रभावी किया जाए। इसके लिए लोक सेवाओं में आरक्षण संशोधन विधेयक 2022 और शैक्षणिक संस्थाओं के प्रवेश में आरक्षण संशोधन विधेयक 2022 के प्रारूप को मंजूरी दी गई है। इन विधेयकों को 1-2 दिसंबर को प्रस्तावित विधानसभा के विशेष सत्र में पेश किया जाएगा। मंत्री रविंद्र चौबे ने कहा कि सरकार बार बार ये कह रही है कि सरकार जनसंख्या के अनुपात में आरक्षण देने के लिए प्रतिबद्ध है। वहीं सर्वोच्च न्यायालय ने भी सामान्य वर्ग के गरीबों को 10% तक UPTO आरक्षण देने की उचित बात कह चुकी है, तो उसका भी पालन किया जाएगा। मंत्री ने कानूनी बाध्यताओं की वजह से विधानसभा में विधेयक पेश होने से पहले आरक्षण का अनुपात नहीं बताया, लेकिन सरकार के उच्च पदस्थ सूत्रों का कहना है कि ST के लिए 32%, SC के लिए 13, OBC के लिए 27 और सामान्य वर्ग गरीबों EWS के लिए 4% तय हुआ है। बताया जा रहा है कि सरकार इस विधेयक के साथ एक संकल्प पारित करने पर विचार कर रही है। इसमें केंद्र सरकार से आग्रह किया जाएगा कि वो छत्तीसगढ़ के आरक्षण कानून को संविधान की नवी अनुसूची में शामिल कर ले। इस तरह का प्रस्ताव तमिलनाडु ने भेजा था, कर्नाटक भी ऐसा ही कर रहा है। एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि अधिनियम की नवी अनुसूची में शामिल होने का प्रभाव ये होता है कि उसे किसी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती। फिलहाल यही एक रास्ता दिख रहा है जिसे आरक्षण को अविवादित रखा जा सकता है। तीनों राज्यों की अध्ययन रिपोर्ट और क्वांटिफाइबल डाटा पर भी बात। आरक्षण मामले में बिलासपुर उच्च न्यायालय ने अनुपात बढ़ाने के औचित्य और आधार पर सवाल उठाए थे। सरकार का कहना है कि उन्होंने 2012 में बनी सर्जियस मिन्ज कमेटी और ननकी राम कंवर कमेटी की रिपोर्ट अदालत में पेश करनी चाहिए थी, लेकिन अदालत ने तकनीकी आधारों पर इसकी अनुमति नहीं दी। सरकार ने अभी जनप्रतिनिधियों और अधिकारियों के एक अध्ययन दल तमिलनाडु, कर्नाटक और महाराष्ट्र के आरक्षण मॉडल का अध्ययन करने भेजा था, तो उसकी रिपोर्ट भी कैबिनेट में रखी गई। वहीं क्वांटिफाइबल डाटा आयोग ने प्रदेश की आबादी में अन्य पिछड़ा वर्ग और सामान्य वर्ग के गरीबों के सर्वे का काम पूरा कर रिपोर्ट दे दी थी, उस पर भी चर्चा हुई है। मंत्री रविंद्र चौबे ने कहा कि आरक्षण के लिए इन आंकड़ों और तथ्यों को भी आधार बनाया गया है। 2012 तक प्रदेश में अनुसूचित जाति वर्ग को 16% आरक्षण मिल रहा था। 2012 में बदलाव के बाद इसे 12% कर दिया गया। गुरु घासीदास साहित्य और सांस्कृतिक अकादमी इसी का विरोध करने उच्च न्यायालय गए थे, लेकिन उसने पूरा जोर आदिवासी समाज को दिए जा रहे 32% आरक्षण को असंवैधानिक साबित करने में लगाया। अब हाईकोर्ट के आदेश से पूरा आरक्षण रोस्टर खत्म हो चुका है।
ऐसे में सरकार जनसंख्या के अनुपात में आरक्षण 13% करती है तो अनुसूचित जाति वर्ग की नाराजगी का सामना करना पड़ सकता है। अगर ये 16% होता है तो जनसंख्या के अनुपात में आरक्षण देने का सरकार का तर्क खारिज हो जाएगा। National desk, total news.